असलाम आलेकुम, my name is Michal Tayyab and welcome to Gohar Publishers, our motto is redefining the geography of education through digital resources for conceptual learning और हम जो है वो पढ़ रहे हैं Gohar Social Studies class 4 की और हमने start किया है chapter number 5, हमने globe और map के हवाले से पढ़ा था आज हम पढ़ने जा रहे हैं Key Elements of Map यानि कि map के जो हैं कुछ elements होते हैं वो कौन से हैं आएए मिलके देखते हैं जी हाँ तो यहाँ पर आपको नजर आ रहा है different maps have some common elements Same parts for example यानि मुख्लिफ नक्षे जो हैं उन में कुछ common elements होते हैं common चीजे होती हैं वो कौन कौन सी है यह जो पांच चीजे हैं आप कोई भी नक्षा बना लें कैसा भी नक्षा बना लें किसी भी जगा का नक्षा बना लें यह पांच चीजें जो हैं यह जो पांच इसके elements हैं यह Same होंगे अच्छा जी अब आपने common elements पढ़े हैं इनको हम pictures के जरीए भी define करके बता देते हैं और थोड़ा सा आपको explain कर देते हैं इसके जरीए जो है आपको बहुत असानी हो जाएगी नक्षे को पढ़ने के लिए कि basically जो है वो नक्षा है किस तरह से use करना है और अगर नक्षे में यह चीज यह symbol बना हुआ है तो यह किस चीज का symbol है और हम लोगों ने इसका यहाँ पर क्या मकसद था सबसे पहले वो कह लेते हैं कि जी title the title of map Pishawar city यानि कि हम जो है वो title ले ले लेते हैं title में क्या हो सकता है आपका title हो सकता है अगर तो आप पाकिस्तान का नक्षा बनाने जा रहे हैं तो आप उसका title लिखेंगे पाकिस्तान अगर आप specifically किसी city का नक्षा बनाने जा रहे हैं जैसे यहाँ पर जो है वो Pishawar city का नक्षा दिया हुआ है तो आप उसको उपर title में mention करेंगे कि ये जो नक्षा है ये पिशावर city का है ताकि उठाने आप जो भी आपका map देख रहा है पकर रहा है पर रहा है देख रहा है उसको पता होना चाहिए कि किस जगा का specifically map है नमबर टू पर हमारे पास locator अच्छा जी आप हमेशा से जब भी maps use करते हैं अब तो digital door है आप देखते कि आपके पास बहुत सारे maps जो है वो available होते हैं online भी तो उसमें एक locator होता है locator क्या होता है एक arrow बना रहा होता है वो arrow होते है कि आप उस जगा जिस जगा पे आप मौज share कर देता है तो जैसे ही आप उसको on करते हैं तो एक locator वहाँ पर बनावाता है arrow बना वाता है red गलर का arrow बना वाता है उसको हम locator कहते हैं और वो use करते हैं ताकि हमारे लिए easy हो जए हमारे सबसे पहले हैं जैसे कि स्कूल का, हॉस्पिटल का, होटेल का, स्टोर का अच्छा जी स्कूल का जो सिंबल है उसके उपर आप देखे कि कैब बनी हुई आ रही है वो कैब से आपको पता चल जाता है कि इस कूल कैब है यानि के कोई भी ऐसी चीज जो के एजुकेशन से रिलेटेड है वो इसको लुकेट कर रहा है नमबर तू पर हमारे पास हॉस्पिटल उसमें लुकेटर में आप देखे है एच बना आ रहे है ताइट मींस कि यह हॉस्पिटल का साइन है नमबर 3 पे हमारे पास hotel उसके अंदर आप देखें fork और knife बना हुआ that means ये खाने से related है तो ये hotel के locator है और नमबर 4 पे हमारे पास store उसके उपर आप देखें कि card बना हुआ आ रहा है उस card से आपको पता लग जाता है कि ये shopping से related है that means कि ये किसी भी store का symbol है तो इसे जो है ये बहुत असान हो जाता है और आप जो है वो सिर्फ symbol देखके भी बता सकते हैं कि ये जगा जो है वो specifically इस चीज़ को mention कर रही है नमबर 4 पे हमारे पास scale distance bar अच्छे जी distance bar क्या होता है आप किसी भी जगा की जो है वो आप distance देख लेते हैं फिर आप जब map यूज कर रहे होते हैं तो map यूज करते हुए आपने देखा होगा कि वो colored हो जाती है ये जगा वो आपको उतनी colored जगा जो है वो बता देता है कि ये distance है इतना distance है और आपने यहां से लेके यहां तक जाना है जहां पर आपका color bar जो है वो खत्म हो गया है that means you are arrived on your destination तो इससे बहुत easy हो जाता है और ये locate करने में भी बड़ा easy आपको करामत जो है वो थाबित होता है लास्ट में हमारे पास compass rose north arrow अच्छा जी अब जो है वो compass किस तरह से use की जाती है compass में आपके पास four directions जो है यानि के north, east, west और south उसके बारे में जो है वो आपको locate करता है आप जो है वो compass को कहीं पर भी रखें तो आपको जो है वो सारी location बता देगा कि आपका north किस side पे है, east किस side पे है, west किस side पे है और south किस side पे है तो ये compass जो है ये भी बड़ा easy कर देता आपका काम और फिर आप easily नक्षे को इस्तमाल कर सकते हैं अच्छे नेक्स वो कह रहा है कि location of land masses and ocean seas there are two major type of bodies on earth they are land and water अच्छे, दो major है एक पानी है और एक जमीन है यानि ये दो चीज़े हैं आप जमीन पे घर बनाके रहते हैं और पानी में आप जाते हैं आप बोर्ट्स लेके चले जाते हैं यानि कि दो चीज़ों से मिलके आपकी पूरी अर्ष बनी विया एक है जमीन और दूसरा है आपका पानी मैं उमीद करते हूँ कि आपको आज का लेक्चर भी जो है वो अच्छे से समझ आ गया होगा आपको डिफरेंस पता चल गया होगा ग्लोब और मैप का मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में तब तक अपना बहुत सारा ख्याल रखियेगा अलाहाफिस